हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. आज दोस्तों हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं। ये नोटिफिकेशन मोस्ट पॉपुलर जो कि आज आजकल जो है ये काफ़ी फेमस रहा है, राइट। जैसे कि एनटीपीसी हो गया, जितना फेमस है उतना ये भी है, जैसे कि आप समझ सकते हो, that is SSC, right. तो SSC का न्यू नोटिफिकेशन आया है, राइट, जो कि 2019-20 का जो नोटिफिकेशन था जो रिलीज हुआ था, अभी तक उसका एग्ज़ाम नहीं हुआ है, बट एडमिट कार्ड का भी दे दिया है, आ, होने वाला है कमिंग इसी मंथ में हो जाएगा एग्ज़ाम। तो ये काफ़ी डिले हो रहा है। तो बट इसका 2020 और 21 का न्यू नोटिफिकेशन आया है। जो last year number of vacancy जो थी अराउंड आपका 1800 के आसपास था, राइट। तो इसमें जो है आपका इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल जो है इसके लिए मोस्टली वैकेंसीज हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज अभी डिस्क्लोज नहीं किया है। अराउंड एवरी ईयर जैसा कि मैं देख रहा हूँ पिछले तीन चार साल से ये जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, घटते ही जा रहा है। तो इस बार अराउंड हंड्रेड अराउंड वन थाउजेंड या ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास वैकेंसी होगी। तो चलिए देखते हैं इसमें नोटिफिकेशन और इसको कैसे फॉर्म फिल करना है। जो फ्रेशर हैं, लाइक जो फाइनल ईयर में है, वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, राइट। और इसमें जो है आपका सेकेंडरी थिंग जो ऐड हुआ है लास्ट थ्री ईयर से, वो ये है कि मेडिकल फिटनेस, हाइट, ये भी इम्पोर्टेंस है। लाइक आपका जैसे कि आप इंजीनियर्स टेक्निकल में होगे तो इसमें क्या होता है, किसी भी प्रोफाइल के लिए फिजिकल नहीं देखा जाता, बट इसमें जो है कुछ प्रोफाइल्स में जो फिजिकल देखा जाएगा। तो आप फॉर्म फिल करने से पहले वो ज़रूर देखें कि आपकी हाइट मैच होती है कि नहीं, एंड वेरियस थिंग, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को। उससे पहले अगर आप ई एजुकेशन चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिए चैनल को, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए and bell icon button press कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को दोस्तों। ये देखिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में वैकेंसी निकली हुई है। Government of India, ministry of personnel, public grievance and pensions, department of personnel and training, staff selection commission के थ्रू ये वैकेंसी रिलीज हुआ है, राइट। और इसमें हम देखेंगे, देखिए लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग करने का आपका एक नवंबर, राइट। आपका सौ रुपये एग्जामिनेशन फ़ी है फॉर्म फिल करने का, राइट। और पेपर जो है आपका ये twenty two March twenty twenty one को होगा, बाईस से पच्चीस मार्च में होगा दो हज़ार आपका इक्कीस में। बट ये पिछले दो साल तीन साल का रिकॉर्ड है, तीन साल के अब 2015 का फिफ्टीन से टिल now, मतलब फाइव ईयर का ये रिकॉर्ड है कि कभी भी इसका पेपर टाइम पे नहीं हुआ है, राइट। आ, ये जैसे कि अभी इसमें बता रहा है ना कि आपका ये आ, मार्च में हो जाएगा, बट ये दिसंबर चले जाएगा। जैसे 2019-20 का जो था अभी तक पेपर नहीं हुआ, राइट। तो ये अब इसी तरह होता है एवरी ईयर। उसका ज्वाइनिंग, फिर इसका आ, आपका मेन मेंस का पेपर होगा। इसमें दो पेपर होता है, pre and post, pre and mains. तो मेंस पेपर होगा तो ये काफ़ी दो साल तक चले जाता है, ढाई साल तक। तो चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन में। सैलरी स्ट्रक्चर जो है आपका स्टार्टिंग होगा पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके आपका अगर सेम प्रोफाइल पे रहोगे, जैसे जेई में ही रहोगे सेम प्रोफाइल पे, तो आपका salary maximum till retirement time तक एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक होगा। तो ये देखने में अभी लगता है 2020 में कि आपकी सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ बहुत ज़्यादा है, बट ये बहुत कम है। जब आप रिटायर होंगे आफ्टर थर्टी ईयर तो उस समय जो इकोनॉमिक है, जो भी फाइनेंशियल टर्म होगा वो वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, तो ये सैलरी मायने नहीं रखती, राइट। तो आपका इसमें प्रमोशन ज़रूरी है, दैट्स देन आपकी सैलरी अच्छी होगी, राइट। तो इसमें देखिए जो आपका डिपार्टमेंट है जहाँ पे आपकी वैकेंसी निकली हुई है, border road organisation. Border road organisation ये है कि जितने भी इंडिया के बॉर्डर्स हैं वहाँ पे रोड जो बनाती है, जो ऑर्गेनाइजेशन है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ पे आपका सिविल इंजीनियर जेई का रिक्वायरमेंट है। बॉर्डर रोड, इसमें इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का रिक्वायरमेंट है। CPW central public work department, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। यहाँ पे जो है सिविल का है, इलेक्ट्रिकल का है। उसके बाद central water and power research station, इसमें सिविल का है। सेंट्रल वाटर में इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, और सेंट्रल वाटर कमीशन, इसमें सिविल मैकेनिकल का है। उसके बाद आपका डायरेक्टोरेट ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस, जो नेवी, नेवी में मैकेनिकल के लिए है, फिर इलेक्ट्रिकल के लिए है, right. Farakka barrage project civil, Farakka barrage project electrical and इसमें आपका जो है मैकेनिकल, राइट। उसी तरह military engineering service MES civil electrical and mechanical. National technical research organisation civil electrical and mechanical. तो ये है डिपार्टमेंट टोटल जहाँ की आपकी पोस्टिंग होगी, राइट। तो आपको भरना कैसे है, S S C dot N I C dot in पे जाके करियर कॉर्नर पे जाके आपको कैंडिडेट्स करियर कॉर्नर पे जाके टेंटेटिव वैकेंसी पे जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और जो ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हैं, लाइक फाइव ईयर से वो ट्राई कर रहे हैं, तो लास्ट ईयर ही निकला है, जो एक बार रजिस्टर कर लिया एसएससी में किसी भी प्रोफाइल में अगर वो एलिजिबल है तो वो उसी पुराने वाले पे फॉर्म फिल कर सकता है। सिर्फ उसमें जो आपका डेट है, like current passport size photographs and जो आप में न्यू अपडेट आया आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन से, वो आप उसमें अपडेट कर सकते हो। अदरवाइज वो पीछे वाला जो रिकॉर्ड है वही कैरी ऑन होगा, राइट। तो ये चीज़ें हैं। तो इसमें आप जो न्यू फ्रेशर्स हैं वो पूरा डिटेल भरिएगा। सौ रुपये एग्जामिनेशन फ़ी है, राइट। तो बस मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है आप फिजिकल देखिएगा, क्योंकि इसमें जो है हाइट वगैरह सब इसमें दिया है आ, कुछ डिपार्टमेंट में, तो वो हम देखेंगे, राइट दोस्तों। इसमें कोई भी Indian candidate Nepal and Bhutan का फॉर्म फिल कर सकता है, राइट। एज दिया हुआ है जैसे कि आपका बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में अप टू थर्टी, जो जनरल कैंडिडेट हैं तीस साल मैक्सिमम एज हो, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल। और आपका जो है सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में बत्तीस साल मैक्सिमम दिया है, राइट। और central water power research station में आपका तीस साल दिया हुआ है मैक्सिमम। उसके बाद सेंट्रल वाटर कमीशन में बत्तीस साल दिया हुआ है मैक्सिमम एज। ये सिर्फ आपका एस जो जनरल कैंडिडेट है उनके लिए है। एंड then फिर आपको reservation like OBC candidate and then फिर जाके एससी एसटी कैंडिडेट उनके लिए age relaxation for three year and five year respectively, right. तो ऐसा होता है। Directorate of quality assurance naval में थर्टी ईयर मैक्सिमम दिया है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए, एंड फरक्का ब्रिज में तीस का दिया हुआ है। फरक्का आपका जो है बैरेज प्रोजेक्ट, डैम प्रोजेक्ट जो है इसमें दिया हुआ है thirty, and rest of NTO national technical research organisation में भी थर्टी दिया हुआ है, राइट। तो ये मैक्सिमम एज हुआ, जैसा कि मैंने पहले बताया था। ये देखिए आप five year extra for S C S T and OBC for three year, right. And disabled person will get ten year extra. And next देख लेते हैं हम इसमें, इसमें वेरियस थिंग्स होता है टर्म एंड कंडीशन, बट uh, इतना यूज टू uh, हो गए हैं इस नोटिफिकेशन से दोस्तों। जैसे कि आप देखें एसेंशियल एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशंस जो है एक्सपीरियंसेस, इसमें जीरो एक्सपीरियंस मांगा है, इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं है दोस्तों। बट थिंग्स is that कि इसमें आपका मिनिमम uh, जो है क्वालिफिकेशन डिग्री होना चाहिए in respective stream like civil, electrical और मैकेनिकल, एंड मिनिमम है डिप्लोमा, थ्री ईयर डिप्लोमा है, राइट। सबके लिए सेम है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल के लिए, राइट। अब अब हम देखते हैं इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन हो गया, एज हो गया, सैलरी स्ट्रक्चर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है इसका, राइट। अब इसमें जो है आपका इम्पॉर्टेंट थिंग ये होगा syllabus, exam pattern, examination centre. Examination centre जो है इसका रीजन वाइज होता है, central, north, east, west, south, ये रीजन वाइज होता है। जैसे सेंट्रल रीजन में देख सकते हैं आप जो है बिहार यूपी का एरिया आता है, बिहार में भागलपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, आगरा, अलीगढ़, बरेली, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, मुरादाबाद, प्रयागराज एंड वाराणसी। ये उत्तर प्रदेश और बिहार का जो जो सेंट्रल रीजन है, सेंट्रल रीजन में दो ही स्टेट आता है, तो इस दो स्टेट में यहाँ यहाँ एग्जामिनेशन सेंटर होगा। एंड ईस्टर्न रीजन में जो है आपका जैसे आपका अंडमान निकोबार, आइसलैंड, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल, ये आता है ईस्टर्न रीजन में। तो यहाँ पे ये देखिए ये सब सेंटर दिया हुआ है, रांची, भुवनेश्वर, ये सब जगह पे जो है कटक, यहाँ सिलीगुड़ी, ये सब जगह पे आपका एग्जामिनेशन होगा। वेस्ट बंगाल भी ईस्टर्न रीजन में आता है। उसके बाद जो है केर, कर्नाटका केरला रीजन के के आर, इसमें जो है कर्नाटका, केरला एंड लक्षद्वीप आता है। मध्य प्रदेश रीजन सब रीजन, इसमें जो है छत्तीसगढ़ आता है एंड मध्य प्रदेश आता है। नॉर्थर्न रीजन में आपका जो है अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा आता है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। उसके बाद नॉर्थर्न रीजन में दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड आता है, राइट। उसके बाद हरियाणा भी देना चाहिए बट नहीं दिया है, हरियाणा इसमें दिया नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में छत्तीस चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख, पंजाब, ये दिया है आपका north western region. South region में दिया है आपका आंध्र प्रदेश, पांडिचेरी, तमिलनाडु एंड तेलंगाना। वेस्टर्न रीजन में आपका आता है दादर नगर हवेली, दमन एंड दीव, गोवा, गुजरात एंड महाराष्ट्र। ये सब इंपॉर्टेंट फैक्टर है इसमें, राइट। अब जो है एग्जाम पैटर्न देखते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा और प्री पेपर में, जैसे कि आपका general intelligence and reasoning computer based test होगा। There will be negative marking of 25% of every question, every wrong question, wrong answer, right. तो general intelligence and reasoning 50 marks का रहेगा, 50 क्वेश्चन रहेंगे for two hour. Two hour there will include आपका general intelligence, general awareness, right, ये दो हो गए, एंड रीजनिंग दो पार्ट ये हो गए, एंड then फिर टेक्निकल पार्ट लाइक रिस्पेक्टिवली हो गया आपका सिविल, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल। तो ये आपका जो होगा आपका दो घंटे में आपको 200 नंबर का क्वेश्चन करना पड़ेगा, जिसमें कि 100 नंबर का आपका टेक्निकल पेपर होगा और 100 नंबर का आपका नॉन टेक्निकल क्वेश्चन होगा, और वहां आपको सिर्फ 120 मिनट मिलेंगे 200 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। And there will be negative marking for every wrong answer, that will be 25%, okay. And uh, उसके बाद जब प्री आप क्वालिफाई करोगे एंड then फिर जाके आपका मेंस पेपर होगा। मेंस पेपर में जो है आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, थ्योरेटिकल पूछा जाएगा, numerical, all this thing like mains में। तो दो घंटे का पेपर होगा और दो घंटे में आपको 300 नंबर का जो है आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, राइट। जैसे मैकेनिकल में हो गया, इलेक्ट्रिकल में होगा, एक एक क्वेश्चन जो है 25 नंबर का होगा, राइट। और पंद्रह नंबर के भी होंगे, बट मोस्ट ऑफ जो होते हैं पच्चीस नंबर का होता है, राइट।
बारह क्वेश्चन होंगे आपका इसमें। तो हम आ, अगर आप कमेंट करोगे तो मैं इसका सिलेबस और लास्ट ईयर या प्रीवियस ईयर का जो है आपको क्वेश्चन पेपर मैं दे सकता हूँ थ्योरेटिकल, राइट। एमसीक्यूज तो बहुत सारे मिल जाते हैं, बट थ्योरेटिकल जो है, क्योंकि प्री निकलना, अगर प्री निकल भी जाता है तो पोस्ट के लिए लोग देखते हैं, तो पोस्ट मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। इतना टफ नहीं होता है पोस्ट का, जो मेंस पेपर होता है उसमें है आपकी राइटिंग स्पीड होनी चाहिए, राइट। अगर आ, उसमें ऐसा है कि आपको जो है स्टेप वाइज उसमें मार्किंग होता है, ऐसा नहीं कि अगर पूरा क्वेश्चन नहीं किया तो आपको, अगर आपने पांच लाइन ही लिखा, राइट, उसमें जो आपने फार्मूला लगाया या आपने जो थ्योरी थ्योरम दिया है वो अगर सही है आपका, तो फिर जाके आपका जो है वो आ, इसमें जो है आपका आ, इसका पावर चले गया दोस्तों, पावर लगाता हूँ अभी। आ, उसमें जो है आपका जैसे स्टेप्स वाइज आपने किया हुआ है तो उसमें आपका जो है स्टेप्स वाइज मार्किंग मिलेगा, लाइक फार्मूलाज एंड थ्योरम दिया तो आपने उसके हिसाब से आपको वहाँ पे मार्किंग मिलेगा। अब देखिए यहाँ सिलेबस, जैसे कि देखिए सिविल इंजीनियरिंग का जो इसमें सिलेबस है वो आप देख सकते हैं, building materials and all this thing. तो इसमें general engineering, civil, structural, electrical and mechanical, right. हमने पावर लगा लिया है इसमें, पावर पॉइंट पावर चले गया था दोस्तों। अब देखते हैं इसमें देखिए ये हो गया part one and part we में इलेक्ट्रिकल का आता है, इलेक्ट्रिकल का ये सिलेबस है। ये सब एमसीक्यूज़ के लिए जो आपका प्री पेपर होगा उसके लिए है। एंड फिर लास्ट जो थर्ड है वो है मैकेनिकल के लिए। ये देखिए मैकेनिकल के लिए ये ये सब एमसीक्यूज़ के लिए है, राइट। और ये देखिए IC engine, IC engine performance, thermo thermodynamics, first second and third law. तो इस सबसे क्वेश्चन, जैसे आईसी इंजन से एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर या पच्चीस नंबर का डेफिनेटली होगा। Rankine cycles of systems definitely will get one question from this topic, right. IC engine इस सबसे uh, uh, जैसे है ऑटोमोबाइल और जो थर्मल से इसे क्वेश्चन डेफिनेटली आना है। And one question from RAC definitely will get in mains paper. And यहाँ पे देखिए एफएम जो है फ्लूइड मैकेनिक्स एंड इसमें भी एक क्वेश्चन आता है डिफरेंट डिफरेंट, जैसे कि आपका टरबाइन से रिलेटेड, और उसके बाद पावर जो आपका पावर प्लांट है उससे भी आता है। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए ये मेंस पेपर का जो सिलेबस दिया गया है सिविल एंड स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का, बिल्डिंग मटेरियल से रिलेटेड, राइट। उसके बाद एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन, है ना, ये दो आपका आ, क्या बोलते हैं, ये आपका इसमें हो गया।
दो सब्जेक्ट सब्जेक्ट दो बुक हो गए, है ना, और उसमें इतने सारे हैं। सर्वेइंग एक अलग सब्जेक्ट है, सॉलिड मैकेनिक्स एक अलग सब्जेक्ट है, हाइड्रोलिक्स एक अलग सब्जेक्ट है, यहाँ पे भी पढ़ना पड़ा। इरिगेशन इंजीनियरिंग बहुत इंपॉर्टेंट, इससे डेफिनेटली क्वेश्चन आता है मेंस में, मतलब आ ही जाता है, बट इससे चांसेस ज़्यादा होते हैं क्योंकि लिमिटेड क्वेश्चन होता है एंड इतने सारे आपके सारे सब्जेक्ट कवर करने होते हैं। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, ये सब सिविल के लिए है, सिविल एंड स्ट्रक्चर के लिए। Structure analysis, concrete technology, RCC design, RCC design and steel design, ये सबसे क्वेश्चन आता है। अब देखिएगा आप electrical basic concept, circuit law, magnetic circuit, AC fundamentals, measurement and measuring instrument, instrument, ये सारे बुक्स हैं, right. Electrical mechanics, synchronise mechanics, generations, generations, transmission and distributions, most important ये सब्जेक्ट रहेगा, इससे डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा। Estimation and costing, utilization, electrical engineering and basic electronics, इससे भी आएगा। PN junctions, transistors, PN N PN and PNP types, इससे क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। मैकेनिकल इंजीनियरिंग अब देखते हैं, इसमें जो है आपका मेंस में जो पेपर है, जैसा कि मैंने आपको प्री का जो सिलेबस था उसमें ही बता दिया था, theory of mechanics and mechanic design, right. ये बेसिक्स होते हैं, इससे जैसे क्लच प्लेट्स, तो इससे रिलेटेड होता है SOM TOM, strength of material and theory of machine, उससे क्वेश्चन आ जाता है। Engineering mechanics and strength of materials, thermal engineering, properties of pure substance, first law, second law, इसमें थर्ड लॉ नहीं दिया है, right. Air standard cycle of IC engines, Rankine cycle of steam. हम दोस्तों इसके बाद देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो मैंने आपको बताया था फिजिकल स्टैंडर्ड, वो हमें देखना है, राइट। हम क्विकली वहाँ उस पर जाते हैं। Fluid mechanics and machineries, properties of properties and classification of fluid, fluid statics, measurement of fluid pressure, fluid kinematics. इसमें एफएम और आपका एफएम और थर्मोडायनेमिक्स अगर पढ़ लो और साथ में अगर आप थोड़ा बहुत आईसी इंजन पढ़ लो तो डेफिनेटली आपका इसमें चांसेस बनते हैं कि आपके निकल जाएंगे, बट उससे पहले आपको प्री निकालना पड़ेगा, राइट। और इसके बाद देखिए एडमिशन ऑफ एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन ये तो है नॉर्मल। अब देख लेते हैं हम क्विकली इसमें आपका फिजिकल, राइट, इसमें फिजिकल क्विकली देखेंगे क्योंकि मोस्ट ऑफ द थिंग्स जो है हमने कवर कर लिया है। मोड ऑफ सिलेक्शन जनरल के लिए थर्टी परसेंट, ओबीसी के लिए ट्वेंटी फाइव, अदर्स के लिए ट्वेंटी।
बहुत टफ है दोस्तों अभी इतना जो भी है competition, but paper on time पे होते रहे तो डेफिनेटली आप कोई इशू ना हो कैंडिडेट के लिए। ये लोग इतना डिले करते हैं और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं वो फाइव ईयर इवन सिक्स ईयर्स से पेपर दे रहे हैं, राइट। तो बहुत टफ है यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि वो टैलेंटेड नहीं है, बट कंपटीशन इतना ज़्यादा है, राइट। क्योंकि काम ट्रेनिंग प्रोवाइड होगा and all this thing, quality of work जो है वो मिलता है आपका इंटरनल इंटेलिजेंस है, बट आपको उसमें शॉर्टलिस्ट करना होता है। जैसे थाउजेंड वैकेंसी इसमें आएगा तो टॉप थाउजेंड ही लोगे, तो इसका मतलब थोड़ी है कि थाउजेंड एंड वन कैंडिडेट जो होगा वो टैलेंटेड नहीं होगा। तो ये चीज़ें हैं गवर्नमेंट जॉब में, फुल ऑफ फाइट इसमें चलता है आपका कंपटीशन, ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद एग्ज़ाम ना हो, अभी एनटीपीसी का देख लीजिए, अब पंद्रह दिसंबर से आगे फॉरवर्ड होगा कि नहीं होगा भगवान जाने। अभी बोल दिया है नेता का बोल दिया हुआ है, ऐसा कोई अब क्या होगा देखते हैं। ये देखिए इस तरह का स्क्रीनशॉट दिया हुआ है Registration के लिए। Registration के लिए आप आधार कार्ड डालिएगा एंड टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट में आप डालिएगा वोटर आईडी कार्ड, आपने उसका डिटेल डालिएगा, तो यहाँ से Registration हो जाएगा, राइट। उसके बाद आप अपना जो है फुल डिटेल भरने के बाद आप जो है यहाँ देखिए बेसिक डिटेल डालिएगा, additional and contact details and declaration, ये सब कीजिएगा। एंड then फिर जाके आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा, hundred rupees you have to pay through online और चलान ऑल्सो, राइट। तो ये है ऑप्शन। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने होते हैं वहाँ पे, एंड फोटो जो ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हैं उनको फोटोग्राफ चेंज करना पड़ेगा, because they want like recent photo, recent passport size photograph you have to upload. And अब देखते हैं हम इसमें फिजिकल जो इम्पोर्टेंट है। अगर फिजिकल आपने नहीं देखा तो अगर डिस्क्वालीफाई होते हैं तो आपका मेहनत बेकार है, है ना। बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि फॉर्म फिल कर देते हैं और पूरा नोटिफिकेशन नहीं देखते हैं, that's why ये इशू आता है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक्चुअली मैं इस पे जो है इसका एक वीडियो मैं बनाया हुआ हूँ जिसमें कि एम सी क्यूज क्वेश्चन आते हैं, नॉन टेक्निकल का बनाया हूँ, टेक्निकल का नहीं बनाया हूँ। अगर कमेंट आएगा तो definitely I will make few like previous years paper for technical, for electrical, mechanical and civil as well. तो अब let's see where it is the medical and physical terms. Yeah, after that Look at this one. Temporarily unfit candidate declare temporarily unfit will be divided two category, temporarily unfit due to the medical reason and, uh, another one temporary unfit being below physical standard, right. इनको टाइम दिया जाएगा, फिजिकल स्टैंडर्ड, फिजिकल टेस्ट, आपको इसमें टाइम दिया जाएगा 5 मंथ्स, विजुअल सर्जरी, ये सब मेडिकल फिटनेस आपका टेस्ट होगा। एंड अगर आप उसमें क्वालिफाई करते हो देन आपका जाके उसमें सिलेक्शन होगा, राइट। एंड इसमें आपको चांसेस ये मिलता है कि जैसे कि मेडिकल में अगर आप अनफिट भी हुए किसी भी रीजन से, टेम्प्रोरी रीजन से या परमानेंट रीजन से, तो आपको उसमें आ, कुछ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा and then you will get time for the cure और for your disease and all this thing, right. इसमें आप फिजिकल देख लेते हैं, मतलब हाइट देख लेते हैं। ये देखिए, ये दिया हुआ है physical standard, minimum height 158 centimetre और मिनिमम वेट है 47.5 kgs, minimum 75 unexpected by chest दिया हुआ है, एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर, जो कि ये आप देखोगे तो मोस्ट ऑफ द चीज़ें, ये वाली जो चीज़ें हैं ये सिर्फ होता है आपका डिफेंस में, पब्लिक सर्विसेज, पुलिस में, लेकिन ये दिया हुआ है एक्सपेंशन भी दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है, इसमें दिया western Himalaya region, eastern Himalaya region, western plain regions, eastern plain region, हर एक रीजन में दिया हुआ है। बिहार सबके लिए देखिए 157 सेंटीमीटर और पंजाब रीजन के लिए 162.5 सेंटीमीटर। तो अगर आप क्वालिफाई करते हो, सपोज कीजिए आपने वेस्टर्न रीजन में अप्लाई किया हुआ है जेई के लिए, right, and you selected in like first and second paper and then at the end you like not uh, able to like uh, join because of this physical standard, that the huge of disadvantage of not reading the full notification, right. Uh, ये देखिए uh, इसमें राइट, ये फिजिकल स्टैंडर्ड था, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप डेफिनेटली आप जब इसको अप्लाई करोगे तो एक बार इसको आप डाउनलोड कीजिएगा इस नोटिफिकेशन को एंड देन आप उसको आराम से पढ़ सकते हो, राइट। बहुत सारा है ये, अराउंड कितने पेज का है, 64 पेज का है, तो इट्स कोई नहीं पढ़ता इतना, right. So all the best दोस्तों, अगर कोई डाउट हो तो डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए इन लाइक मेंस का सिविल मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल का, तो डेफिनेटली मैं अपलोड करूँगा, बट आप कमेंट कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, बिकॉज कोई वीडियो पूरा देखता नहीं है एंड स्टार्टिंग में ही कमेंट कर देता है कि इसमें क्या चाहिए, इसमें ये स्टैंडर्ड है कि नहीं, मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं। तो इसमें क्या होता है, मैं पूरा डिस्कस कर uh, किया होता हूँ हर एक नोटिफिकेशन में, बट uh, पूरा नहीं देखने के कारण क्वेश्चन करते हो आप लोग। सो, दोस्तों all the best for your selection process. अब ये डेढ़ दो साल दो साल जाता है एटलीस्ट पूरा रिक्रूटमेंट प्रोसेस को फॉलो कंप्लीट करने में, right. So thank you for watching this video. इसी तरह का वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप बेल आइकन बटन प्रेस कीजिएगा तो आपको रेगुलर बेसिस पे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलेंगे। इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं दोस्तों के साथ। Thank you for watching this video. All the best for your recruitment process.